आज मैं खास गर्मियों के लिए एकदम ठंडा ठंडा healthy sharbat की recipe लेकर आई हूँ और इस sharbat को बनाने के लिए मैंने बहुत ही healthy चीज़ों का यूज़ किया है, जिससे आपको garmiyo में भरपूर मात्रा में एनर्जी मिलेगी, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी और साथ ही साथ इस तपती हुई गर्मी में आपको बहुत ज़्यादा तरावट और राहत मिलेगी। और इसे बच्चों से लेके बड़े तक सभी चाव से पीते हैं और आप इसे एक बार बनाकर रख लें और आप इसे पूरे हफ्ते तक पी सकते हैं। ये पूरे एक हफ्ते तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता।
तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हर रोज़ मुझे मोटिवेट करता है ज़्यादा से ज़्यादा recipe आपके साथ शेयर करने के लिए। और वीडियो के आखिरी में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी recipe कैसी लगी।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक बड़े से बर्तन में एक से डेढ़ लीटर दूध। मैंने यहाँ पे इसे बनाने के लिए करीब डेढ़ लीटर दूध लिया है। आप इसे जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं आप दूध उसके हिसाब से लें। और इस दूध को हम अच्छी तरीके से पका लेंगे। और इसी दूध में से हम करीब तीन करछी दूध एक बाउल में निकाल लेंगे और इस दूध को रख देंगे साइड में हल्का सा ठंडा होने के लिए। और अब हम इसमें डालेंगे करीब पाँच बड़ा चम्मच चीनी। अगर आप यहाँ पे चीनी खाना पसंद नहीं करते तो आप इसमें मिश्री भी पीस कर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे करीब डेढ़ लीटर दूध में पाँच बड़ा चम्मच चीनी लिया है। इतना चीनी डालने से ये बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं होगा, बहुत ज़्यादा फीका भी नहीं होगा, एकदम परफेक्ट बनेगा। और जब तक हमारा दूध पक रहा है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमने दूध निकाला था इसमें हम डालेंगे करीब एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर। कस्टर्ड पाउडर आप यहाँ पे किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, ये मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। और अगर आपको कस्टर्ड पाउडर नहीं मिल रहा है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसे हम अच्छी तरीके से इस दूध में मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स या गुठलियाँ ना पड़े। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है, इसमें कोई भी गुठलियाँ वगैरह नहीं पड़ी है। और अब हम इस मिक्सचर को इस दूध में थोड़ा-थोड़ा डालकर इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और इसे लगातार मिक्स करते जाएंगे। ये डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो इस तरीके से चलाते हुए हम इस दूध को थोड़ी देर और पकाएंगे और आप देखेंगे कि जैसे जैसे पकता जाएगा वैसे वैसे ये धीरे धीरे गाढ़ा होता जाएगा। जब तक हमारा दूध पक रहा है तब तक हम बना लेते हैं garmiyo में तरावट देने वाला एक मिक्स। तो इस मिक्स को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक रात पहले ही सारी चीज़ों को भिगो दिया था और इसे इस तरीके से भिगोकर यूज़ करने से जो इसके अंदर की हीट है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है, जिसकी वजह से आप इसे garmiyo में पी या खा भी सकते हैं।
तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप में भिगोया है आठ से दस काजू, आठ से दस बादाम, दो बड़े चम्मच खरबूजे के बीज, जिसे आप मिलन सीड्स भी कहते हैं, और साथ ही में बीस से पच्चीस पिस्ता। आपके पास जो इसमें नहीं है उसे आप स्किप कर सकते हैं। और अब हम इसे मिक्सी में डालकर इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। अच्छे से फ्लेवर के लिए हम इसमें डालेंगे दो से तीन इलायची। आप यहाँ पे इलायची की जगह पे इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। मिक्सी का ढक्कन लगा देंगे और इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। और ये देखिए हमने यहाँ पे इसे अच्छी तरीके से पीस कर इसका पेस्ट बना लिया है।
और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काजू, पिस्ता और बादाम। डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे।
ड्राई फ्रूट्स आपके शरीर पर दो तरीके से काम करते हैं। अगर आप इसे सर्दियों में लेंगे तो ये आपकी बॉडी को गर्म रखता है और साथ ही साथ ये आपको ताकत भी देता है। और अगर आप इसे इस तरीके से ओवरनाइट सोक करके लेंगे तो ये आपको ताकत के साथ साथ काफ़ी तरावट भी देती है। और अब हम इसमें से एक से डेढ़ बड़ा चम्मच पेस्ट इस दूध में डाल देंगे। आप इस शरबत को कितना गाढ़ा या कितना पतला पीना चाहते हैं उसके हिसाब से आप इसमें इसे ऐड कर दें और थोड़ी देर के लिए हम इसे उबाल लेंगे। तो दूध को हमने यहाँ पे थोड़ी देर के लिए अच्छे से उबाल लिया है और दूध भी हमारा अच्छी तरीके से उबल चुका है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और दूध को ठंडा होने देंगे। तो इसे हम एक से डेढ़ घंटे तक फ्रिज के अंदर रख देंगे और उसके बाद हम बनाएंगे इसका शरबत, क्योंकि अभी ये शरबत बना नहीं है, अब इसमें बाकी की चीज़ें डालना बाकी है। और अब हम यहाँ पे लेंगे एक सेब और इसके ऊपर चीरा लगाकर हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। तो शरबत बनाने के लिए हमने यहाँ पे सारी चीज़ों को रेडी कर लिया है। तो अब हम दूध को भी देख लेते हैं। और डेढ़ घंटे फ्रिज में रखने के बाद हमारा दूध भी काफ़ी अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है।
और अब हम इसे और भी ज़्यादा हेल्दी और tarotaza बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे सब्जा, जिसे मैंने 10 मिनट पहले पानी में भिगो कर रखा हुआ था। एक चम्मच सब्जी को अगर आप इस तरीके से पानी में भिगो कर रखेंगे तो ये फूल कर बहुत ज़्यादा हो जाता है और ये हमारी बॉडी को काफ़ी ठंडक पहुंचाता है।
और अब हम इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे खसखस सिरप, जिससे कि इस तपती धूप से हमें बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। और खसखस सिरप आपको मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाता है। तो तीन से चार बड़ा चम्मच खसखस सिरप हम इसके अंदर डाल देंगे। आप इसके फ्लेवर को कितना स्ट्रॉन्ग पीना चाहते हैं आप उसके हिसाब से इसके अंदर सिरप डाल लें। इसे डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने इस शरबत को पीने के लिए बनाया है। तो ये शरबत ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ही ज़्यादा पतला, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी का ये बनकर तैयार हुआ है। आप यहाँ पे इसे किसी भी फ्लेवर का बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे खसखस फ्लेवर का बनाया है।
और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ सेब जो हमने काट कर रखा हुआ था। ये देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे तो इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ी। तो ये लीजिए बनकर तैयार हो गया हमारा गर्मियों के लिए ठंडा ठंडा कूल कूल खसखस का शरबत। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और काफ़ी टेस्टी recipe है। तो जब भी आप इसे सर्व करें ठंडा ठंडा ही सर्व करें। आप इसे एक बार बनाकर दो से तीन दिन तक पी सकते हैं। ये दो से तीन दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो इस गर्मी में आप इसे अपने घर पर ज़रूर बनाएं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और काफ़ी समर कूल recipe है और ऐसा कोई नहीं है जिसे ये पसंद ना आए। तो इस तरीके से आप नई नई recipe को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये recipe मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।